दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि आप अभी June-July में कौन-कौन सी सब्जियाँ लगा के ग्रो कर सकते हैं। June-July में लगने वाली कुछ 30 प्लस सब्जियाँ जिनको आप अभी बहुत ही आसानी से लगा के ग्रो कर सकते हैं, उन सभी के बारे में डिटेल जानकारी आपके साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहली सब्जी जिसको आप अभी लगा के ग्रो कर सकते हैं वो है kaddu यानी कि पम्पकिन। दोस्तों, kaddu जो है बरसात में बहुत ही ज़्यादा लगाई जाती है और ये बरसात में बहुत अच्छे से ग्रो भी होते हैं। इसके बीज को आप डायरेक्टली मिट्टी में लगा के ग्रो करें। आप चाहें तो अलग से इसका पौधा तैयार कर भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। और अगर आप इसको गमले या ग्रो बैग में लगाना चाहते हैं तो गमले की या ग्रो बैग की जो साइज़ है वो कम से कम 18 बाय 18 इंच या फिर 20 बाय 20 इंच का रखें। नेक्स्ट आप अभी टमाटर भी लगा सकते हैं, लेकिन बरसात में अगर आप टमाटर लगाना चाहते हैं तो आपको वो वाली वैरायटी लगानी होगी जो खरीफ सीज़न यानी रेनी सीज़न के लिए आती है। अभी जो है सर्दियों वाली यानी नॉर्मल टमाटर के बीज अगर आप लगाओगे तो उसके पौधे में फल नहीं लगेंगे। बाकी टमाटर लगाने के लिए पहले आपको अलग से इसका पौधा तैयार करना पड़ता है, यानी इसकी नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी आपको, फिर उसको ट्रांसप्लांट करना होगा। अगर आप टमाटर को गमले या ग्रो बैग में ग्रो करना चाहते हैं तो गमले या ग्रो बैग की साइज़ कम से कम 12 से 14 इंच की रखें। नेक्स्ट अभी जो सबसे ज़्यादा लगने वाली सब्जी है वो है लौकी यानी कि घिया। लौकी के बीज को आप डायरेक्टली मिट्टी में लगा के ग्रो करें, अलग से पौधा तैयार कर भी इसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बाकी अगर गमले में ग्रो करना चाहते हैं तो गमले या ग्रो बैग की साइज़ कम से कम 18 बाय 18 इंच की रखें। नेक्स्ट अभी कॉर्न यानी कि भुट्टा या मक्का जिसे कहते हैं वो भी बहुत ज़्यादा लगते हैं, तो इसको अगर आप लगा रहे हैं तो इसको, इसके बीज को डायरेक्टली मिट्टी में लगाएं, कभी भी इसके बीज को ट्रांसप्लांट नहीं करें। और अगर आप गमले या ग्रो बैग में लगाना चाहते हैं तो एक साथ चौड़े गमले में 4 से 5 प्लांट लगाएं। बाकी अगर आप एक सिंगल गमले में लगाना चाहते हो तो गमले की साइज़ 10 से 12 इंच की रखें और कोशिश करें कि 4-5 गमले एक साथ रखें ताकि उसमें पॉलिनेशन अच्छे से हो सके और जो भुट्टा है उसमें दाने ज़्यादा मात्रा में बन सके। नेक्स्ट अभी बेल वाली सब्जियों में आप करेला भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। करेला अभी बहुत अच्छे से ग्रो होंगे और इसके बीज को आप डायरेक्टली मिट्टी में लगाएं या फिर अलग से पौधे तैयार कर भी इसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। गमले या ग्रो बैग में ग्रो करने के लिए गमले की साइज़ जो है कम से कम 14 इंच की रखें। नेक्स्ट आप अभी मिर्ची लगा सकते हैं। मिर्ची के लिए अलग से पहले आपको इसके पौधे यानी इसकी नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी। मिर्ची की जो नर्सरी है वो लगभग 30 दिन में तैयार हो जाती है। उसके बाद आप इसको ज़मीन या गमले में ट्रांसप्लांट करके ग्रो कर सकते हैं। मिर्ची में आपको बहुत सारी वैरायटीज़ और अलग-अलग कलर्स के बीज मिल जाते हैं मार्केट में, तो आप कोई सा भी अपने चॉइस के अकॉर्डिंग बीज को लगा सकते हैं। गमले या ग्रो बैग की जो साइज़ इसके लिए आपको रखनी है वो 10 इंच कम से कम रखनी है, बाकी 12 इंच परफेक्ट होता है।
अगला आप अभी बैंगन लगा के ग्रो कर सकते हैं। बैंगन लगाने के लिए भी पहले आपको इसके पौधे पहले तैयार करने पड़ेंगे, यानी इसकी नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी। बैंगन की भी जो नर्सरी है वो 25 से 30 दिन में तैयार हो जाती है, फिर आप उसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बैंगन को ग्रो करने के लिए गमले या ग्रो बैग की साइज़ आप 14 इंच की रखें और बैंगन में भी आपको बहुत सारी वैरायटीज़ और अलग अलग कलर्स के बीज मिल जाएँगे। अभी अदरक यानी कि जिंजर भी बहुत ज़्यादा लगाए जाते हैं तो इसको लगाने के लिए आप कच्चे अदरक मार्केट से ले आएँ और उस अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके आप ज़मीन या गमले में लगा के ग्रो कर सकते हैं। अदरक जो है पूरी छाया वाली जगह या फिर धूप में भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। नेक्स्ट आप अभी क्लस्टर बीन्स यानी ग्वार फली भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। ग्वार फली जो है अभी बरसात में बहुत ज़्यादा लगती है। इसके बीज को आप डायरेक्टली मिट्टी या गमले में लगा के ग्रो करें। एक प्लांट के लिए गमले की साइज़ आठ से दस इंच की रखें। बाकी अगर चौड़े गमले यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आप आराम से पाँच छः प्लांट एक साथ लगा के ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट अभी kheera भी बहुत अच्छे चलेंगे। तो kheera के लिए आप इसके पहले या तो पौधे तैयार कर लें या फिर बीज को डायरेक्टली ज़मीन या गमले में ट्रांसप्लांट कर दें। गमले की साइज़ इसके लिए चौदह इंच की रखें और बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी ग्रो होने वाली फ़सल है तो इसको तो आप ज़रूर लगाएँ। अगला आप अभी यार्ड लॉन्ग बीन्स यानी कि जिसे बरबट्टी कहते हैं या फिर लोबिया, उसको लगा के ग्रो कर सकते हैं। ये इसके बीज को आप डायरेक्टली लगाएँ, बहुत ही आसानी से किसी भी तरह की मिट्टी में ये बहुत ईजीली ग्रो हो जाते हैं। और गमले में ग्रो कर रहे हैं तो गमले की साइज़ 10 इंच की रखें एक प्लांट के लिए, बाकी एक साथ चौड़े गमले में ज़्यादा प्लांट भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट आप अभी भिंडी यानी कि ओकरा लगा सकते हैं। भिंडी के बीज को आपको डायरेक्टली ज़मीन या गमले में लगा के ग्रो करना है और अलग से पौधा भी तैयार कर ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बाकी इसको ग्रो करने के लिए गमले की साइज़ 10 इंच की रखें एक प्लांट के लिए और चौड़े गमले को यूज़ कर रहे हैं तो एक साथ चार पाँच प्लांट भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट आप अभी जिमीकंद यानी कि जिसे ओल या एलिफेंट यैम कहते हैं, उसको भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। जिमीकंद को जो है इसके कंद के द्वारा लगाया जाता है। तो आपको, आप देखो कुछ इस तरह के इसके कंद आपको मार्केट में यानी सब्जी मंडी वगैरह में मिल जाएँगे, आप वहाँ से लाके इसको ग्रो कर सकते हैं। ये ज़मीन में भी बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं, साथ ही ये गमले या ग्रो बैग में भी बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो जाते हैं। हेल्थ के लिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, साथ बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस वेजिटेबल है और बहुत कम केयर में चलने वाले प्लांट हैं। मतलब आप इसको जो है बिना धूप के भी कहीं भी लगा के छोड़ दो आप, ये आसानी से छः से सात महीने में हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हो जाएँगे। और एक बार अगर आप इसको अपने garden में लगा लेते हैं तो आप इसके कंद को यानी ये जो इसके रूट्स हैं उनको सेव करके आप बार बार इसके प्लांट को अपने garden में लगा सकते हैं। ये जो आप इसके रूट्स देख रहे हो, इनको मैंने मतलब जो लास्ट ईयर मैंने अपने garden में ग्रो किया था उसी के रूट्स ये बचे हैं जिनको मैं फिर से इस बार लगाने वाली हूँ।
और रूट वेजिटेबल की बात करें तो आप अभी जो है हल्दी भी लगा सकते हैं। हल्दी अभी बरसात में बहुत अच्छे से ग्रो होंगे। और हल्दी के लिए भी आपको जो कच्ची हल्दी मार्केट में मिलती है उसको आप ले आएँ और एक छोटे गमले में भी अगर आप लगा देंगे तो अच्छी खासी हल्दी आपको हार्वेस्टिंग के लिए मिल जाती है। आप इसको बैल्कनी garden या ऐसी जगह जहाँ बिल्कुल भी धूप ना आती हो वहाँ भी लगा के बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट बरसात में शिमला मिर्च भी बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं। इसके लिए अलग से आपको इसका पौधा तैयार करना पड़ेगा, यानी नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी। शिमला मिर्च की नर्सरी तैयार होने में 30 से 35 दिन का समय लग जाता है। और इसको आप अभी थोड़ा वेट कर लें, टेम्परेचर थोड़ा 40 के नीचे जाने दें, उसके बाद आप इसके पौधे तैयार करें, फिर आप उसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं ज़मीन या ग्रो बैग में। गमले की साइज़ इसके लिए 10 से 12 इंच की रखें। अभी आप तोरई और गिलकी वगैरह भी लगा के ग्रो कर सकते हैं, यानी रिज गॉर्ड, स्पॉन्ज गॉर्ड और स्नेक गॉर्ड वगैरह भी बहुत आसानी से ग्रो होंगे। और तीनों को ग्रो करने का जो तरीका है वो बिल्कुल सेम है। इनके बीज को आप डायरेक्टली गमले या ग्रो बैग में लगाएँ या फिर पौधे तैयार कर ट्रांसप्लांट करें। और तीनों के लिए ही जो गमले या ग्रो बैग की आपको साइज़ रखनी है वो कम से कम 16 बाय 16 इंच की रखनी है। आप अभी अरबी यानी कि जिसे टैरो रूट्स कहते हैं उसको भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। अरबी जो है बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है और ये हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। इसमें बहुत सारी बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी होती है, तो इसको आपको अपने garden में ज़रूर लगाना चाहिए। बहुत कम केयर में ग्रो होते हैं। किसी भी छाया वाली जगह में आप इसको गमले या ग्रो बैग में लगा के रख दें, ये आसानी से ग्रो हो जाएँगे। अरबी को भी इसके जड़ों के द्वारा यानी इसके जो रूट्स या ट्यूबर्स जिसे कहते हैं उसके द्वारा लगाया जाता है। इसके ट्यूबर्स जो हैं आपको मार्केट में मिल जाएँगे, इस तरह के छोटे-छोटे होते हैं, आप देखो। नेक्स्ट आप अभी चौलोई साग यानी कि लाल या हरी भाजी इनको भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। आप इनको किसी भी साइज़ के गमले या ग्रो बैग में लगा के ग्रो कर सकते हैं। गमले की जो गहराई या ग्रो बैग की गहराई कम से कम अगर चार से पाँच इंच की होगी तो काफ़ी होगा। बहुत तेज़ी से और बहुत आसानी से ग्रो होने वाली ये हरी सब्जी है। एक बार लगाने के 20 से 25 दिन में ही इससे जो है हार्वेस्टिंग स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट आप अभी मालाबार स्पिनच यानी पोई साग भी लगा सकते हैं। मालाबार स्पिनच के बीज के द्वारा भी आप इसको लगा सकते हैं या फिर आप इसके जो है कटिंग के द्वारा भी इसको बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। दोनों ही तरीकों से बहुत ईजिली ग्रो हो जाते हैं। जैसे आप देखो ये बीज के द्वारा मैंने इसके पौधे तैयार करें, कितनी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहे हैं। बाकी कटिंग से भी मैं इसको लगा के ग्रो करते रहती हूँ। ये भी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल मनी प्लांट की तरह लगे हुए दिखेंगे। आप अपने garden में इसको ज़रूर लगाएँ।
नेक्स्ट आप अभी पेठा यानी कि जो ऐश गॉर्ड होता है उसको भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। गर्मियों की तरह ये बरसात में भी बहुत अच्छे से ग्रो होंगे। इसके बीज को आप डायरेक्टली मिट्टी में या फिर गमले ग्रो बैग में लगाएँ, पौधे तैयार कर भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। बाकी इसको ध्यान रखें कि गमले ग्रो बैग की जो साइज़ है आपको थोड़ी बड़ी रखनी होगी, कम से कम 18 से 20 इंच की। नेक्स्ट बरसात में खरबूजा यानी कि मस्क मेलन भी अच्छे से ग्रो हो जाते हैं, तो इसके भी बीज को आप पेठा की तरह जो है डायरेक्टली ज़मीन या गमले में लगाएँ या फिर पौधे तैयार कर भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। गमले या ग्रो बैग की जो साइज़ है वो 16 से 18 इंच की रखें। अभी तो आप जून में जैसे पालक बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, बाकी जुलाई का महीना जब आ जाए, जब बरसात स्टार्ट हो जाए, तब पालक को आप गमले या ग्रो बैग में लगा के ग्रो कर सकते हैं। ज़मीन में या क्यारी में नहीं लगाएँ पालक। गमले या ग्रो बैग जिसकी ड्रेनेज अच्छी हो, जिससे पानी बहुत आसानी से निकल जाए, वैसी जगह आप उसको लगा के ग्रो करें, बहुत अच्छे से पालक भी ग्रो होंगे। आप ड्रम स्टिक्स यानी जिसे मोरिंगा या सहजन भी कहते हैं, उसको भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग भी अभी बहुत आसानी से लग जाएंगी, साथ ही आप इसके बीज के द्वारा भी इसको बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे सुपर फूड कहा जाता है क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन और प्रोटीन्स और मिनरल्स वगैरह पाए जाते हैं। अगर आपको इसके बीज चाहिए तो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चाहें तो वहाँ से बीज खरीद सकते हैं। नेक्स्ट, एक बार जब बरसात स्टार्ट हो जाए उसके बाद आप पोल बीन्स भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। पोल बीन्स जो है बरसात में बहुत अच्छे से ग्रो होंगे और इसके लिए आप गमले की साइज़ जो है 12 इंच की रखें। नेक्स्ट, आप अभी परवल यानी कि पॉइंटेड गॉर्ड भी लगा के ग्रो कर सकते हैं, लेकिन परवल लगाने के लिए आपको इसके जड़ों से इसको लगाना होगा, क्योंकि परवल में जो है मेल और फीमेल जो बेल चलती है वो अलग-अलग होती है। इसके जो रूट्स हैं वो भी बहुत मुश्किल से मिलते हैं, लेकिन अगर आपको कहीं नर्सरी में या सब्जी मंडी में मिल जाए तो आप इसको बहुत आसानी से लगा के ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट, एक बार जब बरसात स्टार्ट हो जाए तो आप सेमफली यानी कि लीमा बीन्स भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। सेमफली की बहुत सारी वैरायटीज़ आपको मिलेगी। इसमें जो है छोटी बुश वाली वैरायटी जिसकी हाइट तीन से चार चार फीट जाती है वो भी आपको मिल जाएगी। साथ ही बेल वाली वैरायटीज़ में भी अलग-अलग बेल की वैरायटीज़ मिल जाती है। कुछ बेल की ऐसी वैरायटी भी होती है जिनको अगर आप अभी बरसात में लगाएंगे तो उसमें ठंड में जाके अक्टूबर नवंबर में फ्रूटिंग स्टार्ट होगी, लेकिन वो वाली बेल अगर आप लगा लेते हैं तो उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ठंड में फल लगेंगे। पपीता भी लगा के ग्रो कर सकते हैं। पपीता के बीज आप चाहें तो इसके पौधे तैयार कर लें घर पे, या फिर आप नर्सरी से भी इसके पौधे लाकर इसको लगा सकते हैं। पपीता को अगर आप गमले या ग्रो बैग में लगाना चाहते हैं तो उसकी जो गमले की जो साइज़ आपको रखनी है कम से कम 18 बाय 18 इंच की लेनी है।
अभी अरहर यानी कि तूर भी आप लगा सकते हैं, तूर दाल जो होती है, इसके जो प्लांट अगर आप लगाते हो तो बहुत ही खूबसूरत ये आपके garden में लगे हुए भी दिखेंगे और एक प्लांट से बहुत ही ज़्यादा अच्छी खासी हार्वेस्टिंग भी मिल जाती है। और ये गमले या ग्रो बैग में भी बहुत ईजीली ग्रो हो जाते हैं। जैसे आप देखो इसके बीज अभी रिसेंटली मैंने लगाए थे, तीन चार दिन हुआ है और अभी देखो इसमें जर्मिनेशन स्टार्ट हो गया है। और जुलाई के मिड के बाद आप यानी जुलाई एंड में आप जो है नॉर्मल बीन्स जो होता है बुश बीन, उसको भी लगाना स्टार्ट कर सकते हैं। जब टेम्परेचर थर्टी और थर्टी फाइव के रेंज में चला जाए उस टाइम आप बुश बीन लगा के ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट अभी फूल गोभी की अगेती वैरायटी यानी जो अर्ली वैरायटी होती है उसके बीज भी लगाना आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसके पौधे अभी लगा, अगर आप लगाओगे मतलब June-July में इसके पौधे तैयार करोगे तो पौधे तैयार करने में एक महीने का समय लगता है। फिर आपको इससे जो है हार्वेस्टिंग लगभग सितंबर के टाइम पे मिलना स्टार्ट हो जाएगी। अगेती सब्जी के बीज जो है आपको अर्ली वैरायटीज़ के नाम से मिल जाएंगे फूल गोभी की। साथ ही गाजर की भी अगेती वैरायटी आती है यानी अर्ली वैरायटी आती है। तो गाजर के बीज अगर आप लगाओगे June-July में तो लगभग तीन महीने का समय लगता है गाजर होने में, तो आपको लगभग अक्टूबर, सितंबर एंड या अक्टूबर में जाके इससे हार्वेस्टिंग मिलना स्टार्ट होगी। अगेती सब्जी जो लगाई जाती है वो ठंड स्टार्ट होते होते यानी सितंबर अक्टूबर तक उसकी जो है हार्वेस्टिंग मिलना स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों ये थी कुछ तीस से पैंतीस सब्जियां जिनको आप अभी बहुत ही आसानी से June-July में लगा के ग्रो कर सकते हैं। और जो भी सब्जियां जिनको आप बीज के द्वारा लगा सकते हैं उनके किचन garden या terracegardening के लिए बीज जो है आपको ऑनलाइन gardening सेंटर पे मिल जाएंगे। आप चाहें तो वहाँ से बीज जाके ख़रीद सकते हैं। अलग-अलग वैरायटीज़ के सभी बीज बहुत आसानी से अवेलेबल हैं वहाँ पे। ऑनलाइन साइट की जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो उम्मीद है आज की ये वीडियो और ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और ये वीडियो अगर पसंद आए then please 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 like share and subscribe my channel. At last thanks for watching.